हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर सब सबको आपके अपने इस चैनल में। तो गाइस इस वीडियो में हम बात करेंगे BITCOIN के बारे में और यहाँ पे डिटेल्स में डिस्कस करेंगे GALA COIN के बारे में और बात करेंगे यहाँ पे डॉट कॉइन के बारे में और यहाँ पे डिटेल्स में डिस्कस करेंगे DOGECOIN के बारे में। और डॉज को लेकर जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ update निकल के आ रही है तो उसके ऊपर भी डिटेल्स में इस वीडियो में हम बात करेंगे। और जो भी न्यूज़ और update निकल के आ रही है, क्या इसके कारण हमें आने वाले टाइम में डॉज के अंदर एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है या नहीं, उसके ऊपर भी डिटेल्स में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे बात करेंगे कि क्या हमें crypto market के अंदर जो है यहाँ पे फिर से एक डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा या फिर हमें जो है मार्केट के अंदर एक बुल रैली देखने को मिल सकता है। तो ये सब चीज़ों के ऊपर डिटेल्स में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को आप पूरा एंड तक जरूर से देख लेना। बाकी अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो मेक श्योर ऑलरेडी आपने जो है चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। बाकी सब्सक्राइब करना पूरा आपके ऊपर डिपेंड करती है, अगर आप सब्सक्राइब करना चाहते हो तो कर सकते हो। और यहाँ पे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है तो टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल दिया है, वहाँ से जाकर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे बीटीसी के ऊपर। तो BITCOIN की चार्ट को अगर आप देखोगे तो फिर यहाँ पे देख सकते हो कि जैसे हमने ऑलरेडी आप लोगों के साथ डिस्कस किया था, ये वाला जो जोन है 42,000 वाला, इस जोन 43,000 से जो है यहाँ पे हमें 42 वाला जोन के ऊपर भी BITCOIN का प्राइस देखने को मिला था। और उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ से जो है BITCOIN के अंदर हमें फिर से एक मूवमेंट देखने को मिला और BITCOIN का प्राइस जो है हमें फिर से अप ट्रेंड के ऊपर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जैसे कि यूक्रेन और RUSSIA के अंदर वार चल रहा है, उसके कारण RUSSIA का जो करेंसीज है, करेंसी है, उस करेंसी का वैल्यूएशन बहुत कम हो गया है। अभी अगर आप यहाँ पे यूएसडीटी के साथ कंपेयर करोगे तो फिर थर्टी परसेंट जो है यहाँ पे वैल्यू कम हो चुकी है RUSSIA की करेंसी का। तो इस कारण क्या हो रहा है कि RUSSIA और यूक्रेन दोनों कंट्रीज से ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे BITCOIN को परचेज किया जा रहा है। और BITCOIN का आपको पता होगा कि एक डिजिटल करेंसी है, इसका वैल्यू जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है। आप डिजिटली इस एसेट को कहीं पे भी अपना स्टोर करके रख सकते हो, जिसके कारण ये दोनों कंट्रीज ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में BITCOIN को एकुमुलेट करने के ट्राई कर रही है, जिसके कारण हमें BITCOIN के अंदर एक मूवमेंट देखने को मिला। तो बाकी ये डाउट अगर आपके मन में आ रहा था कि BITCOIN का प्राइस अचानक से क्यों पंप हुआ, तो इसके पीछे एग्जैक्ट रीजन वही है। ठीक है, तो यहाँ पे बात कर लेते हैं BITCOIN के प्राइस के बारे में। तो प्राइस जो है आपको यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड वाला जो जोन है, इस जोन तक देखने को मिलेगा, क्योंकि ये लोग अगर ज्यादा से ज्यादा परचेज करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे जो है प्राइस के अंदर हमें एक मूवमेंट देखने को मिलेगा। जैसे कि आपने देखा होगा कि BITCOIN का प्राइस तो बढ़ रहा है, लेकिन हमें ऑल्ट्स कॉइन के अंदर आज भी अगर आप देखोगे तो अभी BITCOIN का प्राइस चल रहा है फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास। ठीक है, तो ऑल्ट्स कॉइन के अगर आप देखोगे तो ऑल्ट कॉइन्स का प्राइस जो है यहाँ पे हमें नीचे देखने को मिल रहा है। तो इसके पीछे एग्जैक्ट रीजन वही है कि ओवरऑल जितने भी crypto कम्युनिटी है सब यहाँ पे इस टाइम पे डरे हुए हैं कि अभी बाई करनी चाहिए या नहीं। और इस बीच में क्या हो रहा है कि दोनों कंट्रीज यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में BITCOIN को परचेज कर रही है, सिर्फ BITCOIN को, जिसके कारण हमें BITCOIN के अंदर मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो BITCOIN की प्राइस अगर यहाँ पे अगर आप बात करोगे तो फोर्टी फोर थाउजेंड वाला जो जोन है, इस जोन के ऊपर भी आपको देखने को मिल सकता है। बाकी अभी जो है यहाँ पे अनप्रिडिक्टेबल पूरा मार्केट है, आप कुछ भी प्रेडिक्ट नहीं कर पाओगे कि मार्केट कौन से साइड पे चलेगा और कौन से साइड पे आपको मार्केट देखने को मिलेगा। फिर भी अगर आप यहाँ पे टीए के बेसिस से बात करोगे तो ये वाला जो जोन है, इस जोन से BITCOIN को फिर से रिजेक्शन देखने को मिल सकता है। तो I hope आपको ये बात समझ में आ गई होगी।
तो बात कर लेते हैं यहाँ पे DOGECOIN के बारे में, ठीक है। तो DOGECOIN के अगर आप इस टाइम पे चार्ट को देखोगे, जैसे कि कल हमने वीडियो में डिस्कस किया था कि DOGECOIN के अंदर अगर आपको एंट्री लेनी है तो ये वाला जो जोन है इस जोन के अकॉर्डिंग आप अपना एंट्री बना सकते हो। तो ये वाला जो जोन है इस जोन को ऑलरेडी जो है DOGECOIN ने ब्रेक कर दिया था। ये जो हमारा trend line as a support काम कर रही थी तो उसको भी ब्रेक कर दिया था। ब्रेक करने के बाद अभी जो है प्राइस इस वाली ट्रेंड लाइन के ऊपर अपना रेजिस्टेंस ले रहा है और यहाँ पे अगर इस वाली जोन से निकल जाती है तो फिर प्राइस को जो है ये वाला जो जोन है 0.136 इस वाली जोन के ऊपर हमें DOGECOIN के अंदर एक रिजेक्शन देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे रिजेक्शन देखने को मिलेगा तो फिर से प्राइस जो है हमें इस वाली ट्रेंड लाइन के ऊपर देखने को मिलेगा। तो बेटर यही होगा कि अगर आपने DOGECOIN के अंदर एंट्री ले लिया है यहाँ पर कहीं पे तो आप इस वाली जोन के अकॉर्डिंग अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो। बाकी रही बात एएमसी का, तो एएमसी ने जो है यहाँ पे DOGECOIN को एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर दिया। सिर्फ DOGECOIN की बात नहीं, यहाँ पे उन्होंने shiba Inu coin को भी एक्सेप्ट किया है। तो बात कर लेते हैं यहाँ पे जो है एएमसी में जो एक्सेप्ट किया है उसके कारण क्या हमें DOGECOIN के अंदर आने वाले टाइम में कुछ मूवमेंट देखने को मिल सकता है या नहीं। तो एएमसी अगर आपको नहीं पता है तो वर्ल्ड का वन ऑफ द बिगेस्ट जो है मूवी चेन इंडस्ट्री है, जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी आप लोगों के साथ इसके बारे में शेयर किया था। तो AMC theatres to officially start accepting Doge SHIB payments from March 19। तो अपकमिंग मार्च 19 से यहाँ पे जो है एएमसी डॉज और शिबा पेमेंट को एक्सेप्ट करेगी अपने जो भी यहाँ पे पेमेंट सिस्टम होगा उस पेमेंट सिस्टम के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप डॉज और शिबा पेमेंट से जो है अपना मूवी टिकट परचेज करने के लिए आप देना चाहते हो डॉज या फिर shiba Inu coin को, तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको बिटपे बोल के एक एप्लीकेशन आती है, उस एप्लीकेशन के थ्रू ही जो है आप अपना यहाँ पे ट्रांजैक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पे एडम एरन जो है सीईओ है यहाँ पे एएमसी थिएटर्स का, तो उन्होंने यहाँ पे ट्विटर के अंदर ये जो चीज़ है इसको जो है क्लियरिफाई किया है कि वो अपना ये एएमसी के ऊपर डॉज और शिबा पेमेंट को एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो I hope आपको ये बातें समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पे ये जो न्यूज़ है ये 2-3 दिन पहले ही निकल के आई थी, तो उसके बाद भी हमें DOGECOIN के अंदर कोई भी प्राइस के अंदर कुछ भी इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिला। तो I guess यहाँ पे जो है कुछ भी नहीं हो सकता शायद से। तो अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हो तो फिर आप इस वाली जोन के ऊपर जो है आप अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो। बाकी एलन मस्क भी कुछ भी ट्वीट कर दे तो इस केस में भी आपको प्राइस के अंदर एक अप ट्रेंड देखने को मिल सकता है। तो I hope आपको डॉज के बारे में समझ में आ गया होगा। तो बात कर लेते हैं अभी डॉट के बारे में, ठीक है। तो डॉट कॉइन के अगर आप इस टाइम पे चार्ट को देखोगे, जैसे कि डॉट फंडामेंटली भी स्ट्रांग है, बहुत बार मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस भी किया है। तो डॉज डॉट का प्राइस भी हमें इस टाइम पे इस वाली जो सपोर्ट जोन है 18.27 इस वाली सपोर्ट जोन से जस्ट ऊपर देखने को मिल रही है। और डॉट को जो है यहाँ पे रेजिस्टेंस मिलेगा वो मिलेगा हमारा इस वाली जोन से जो होगा 19.24 के आसपास। बाकी अगर आप एक स्पॉट ट्रेडर हो तो आप यहाँ पे 19.22 ये वाला जो जोन है इस जोन के अकॉर्डिंग जो है आप डॉट में अपना प्रॉफिट को बुक कर सकते हो। बाकी अगर आपने यहाँ पर कहीं पे डॉट के अंदर एंट्री लिया है इस वाली जोन पे जब डॉट का प्राइस था तब मैंने आप लोगों को बोला था कि अगर आप लेना चाहते हो तो फिर ज़रूर से ले सकते हो। बाकी अगर आपने यहाँ पर कहीं पे लिया है तो 19.24 यहाँ पर आप अपना सेल कर सकते हो। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हो तो फिर लॉन्ग टर्म के लिए आप जो है इसको होल्ड करके भी रख सकते हो, बाकी मर्जी आपकी है। अगर आप नया एंट्री लेना चाहते हो तो फिर नया एंट्री के लिए जो है आपको क्या करनी है कि ये वाला जो जोन है यहाँ पर, ये हमारा जो सपोर्ट है इसके अकॉर्डिंग आप नया एंट्री ले सकते हो जो है हमारा 18.27 के आसपास। तो आई होप आपको डॉट के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो बात कर लेते हैं अभी GALA के बारे में, ठीक है। तो GALA के अंदर भी आप में से बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी एंट्री लेके रखा हुआ है। तो GALA के अंदर अगर आप एंट्री लेना चाहते हो तो इस टाइम पे जो है आप एक स्मॉल अमाउंट में यहाँ पर एंट्री ले सकते हो करंट प्राइस के अंदर, और आपको जो है अपना सेल ऑर्डर सेट कर देनी है इस वाली जोन के ऊपर 0.26, ये वाला जो जोन है इस जोन के ऊपर आपको अपना सेल ऑर्डर सेट कर देना है। और बाकी स्टॉप लॉस जो है आपको इस वाले जोन के नीचे जो है आपको अपना स्टॉप लॉस भी लगा देनी है। बाकी GALA ये वाली जो ट्रेंड लाइन है इसको अगर ब्रेक करती है तो प्राइस जो है हमें इस वाली जोन के ऊपर देखने को मिलेगा, और यहाँ पर प्राइस अगर सस्टेन नहीं कर पाती है तो प्राइस हमें डायरेक्टली इस वाली जोन के ऊपर भी देखने को मिल सकता है। तो पॉसिबिलिटीज बहुत ज़्यादा है GALA यहाँ पे ये 0.26 वाला जो जोन है इस जोन के ऊपर जाके अपना जो है रेजिस्टेंस लेके फिर से वापस आ सकता है। तो अगर आप यहाँ पे एंट्री ले रहे हो तो यहाँ पे 0.26 और 25 इसके आसपास जो है 27 इसके आसपास आप अपना यहाँ पे सेल ऑर्डर भी लगा सकते हो। बाकी अगर आपने GALA के अंदर एंट्री नहीं ली है तो आप इस टाइम पे ले सकते हो। अगर आपने ऑलरेडी एंट्री ले लिया है GALA के अंदर तो आप 0.26 यहाँ पर जाने के बाद ही आप अपना जो है सेल करके निकाल सकते हो। बाकी अगर आपने बहुत ज़्यादा ऊपर GALA के अंदर एंट्री ले लिया है तो अभी इस टाइम पे आप क्या कर सकते हो कि वेट कर सकते हो, जब भी GALA के प्राइस आपको यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा ऊपर देखने को मिले तब अपना प्रॉफिट को जो है आप यहाँ पे बुक कर सकते हो। तो GALA के ऊपर प्रीवियसली हमने बहुत बार डिस्कस किया है कि फंडामेंटली भी स्ट्रॉन्ग है और आने वाले टाइम में प्रॉफिट भी बना के दे सकता है। तो अगर आप लेना चाहते हो तो फिर आप जरूर से GALA के अंदर भी एंट्री ले सकते हो। बात कर लेते हैं यहाँ पे जो है अभी इस टाइम पे बहुत सारे लोग यहाँ पे टेंशन में भी है कि अभी जो है मार्केट के अंदर हम किसी भी ऑल्ट कॉइन के अंदर एंट्री ले सकते हैं या नहीं। तो मैं इस टाइम पे आपको यही बोलूंगा कि अगर आप अपने एंड से यहाँ पे रिसर्च कर रहे हो, अगर आप अपने एंड से टीए करके देख रहे हो तो उस बेसिस पे अगर आप किसी भी ऑल्ट के अंदर एंट्री लेना चाहते हो तो फिर आप बेझिझक ले सकते हो। लेकिन आपको एक चीज़ ज़रूर से ध्यान में रखनी है कि मार्केट जो है बिल्कुल भी अभी स्टेबल नहीं है, कभी भी कुछ भी हो सकती है। तो अगर आप किसी भी कॉइन के अंदर एंट्री ले रहे हो, अगर आप स्पॉट ट्रेडर हो तो आप अपना स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे ट्रेड ज़रूर से करना, विदाउट स्टॉप लॉस आप कोई भी ट्रेड यहाँ पे बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। तो बाकी इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हो और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर भी कर सकते हो। और मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे किसी अच्छे इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।